अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। तो माशाअल्लाह आप लोगों को Ramzan का दसवां रोज़ा बहुत बहुत मुबारक हो। तो Ramzan के दसवें रोज़े पे मैं बनाने वाली हूँ कुछ एक चिकन सिजलर। मगर आज मैं आप लोगों को चिकन सिजलर जो बनाने वाली हूँ मैं वो आप लोगों को तवा सिजलर में देने वाली हूँ।
हाँ।
जैसे कि बहुत लोगों की रिक्वेस्ट रहती है कि हमारे पास सिजलर नहीं है तो हम क्या करें, तो आज हम बनाएंगे तवा तंदूरी सिजलर।
हाँ।
उसी के साथ में मैं बनाने वाली हूँ दही पूरी और सेव पूरी। तो गाइस ये भी दही पूरी और सेव पूरी भी खाने में हम घर में बनाएंगे ना तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो आप लोग देखना मैं कितनी अच्छे से बनाऊँ।
तो आप लोग आईपीएल देख रहे हो कि नहीं?
तो आईपीएल देखो ही नहीं बल्कि अपना ओपिनियन देके काफ़ी प्राइस जीत भी सकते हैं, वो भी lotus three sixty five dot in पे।
अरे वाह, क्या बात है। तो यहाँ पे बहुत सारे क्वेश्चन रहेंगे,
जैसे who will win the match और who will win the toss. 50 plus अलग अलग क्वेश्चन में आप अपना ओपिनियन बता के काफ़ी प्राइस जीत सकते हो।
तो लोटस 365 पे जाके
रजिस्टर कीजिए और पाइए थ्री सिक्सटी फाइव रुपीज़ का बोनस। तो यहाँ पे आपको मिलता है one two one twenty four hours का कस्टमर सपोर्ट और यहाँ खेलते हैं दस मिलियन से भी ज़्यादा लोग।
अरे वाह, क्या बात है। यहाँ पे क्रिकेट के अलावा भी 200 से भी ज्यादा क्वेश्चन है।
हाँ, जहाँ आप अपना ओपिनियन दे सकते हैं और जीत सकते हैं अच्छे खासे प्राइस।
तो यहाँ पे नवाजुद्दीन सिद्दीकी, सुनील शेट्टी,
उर्वशी रौतेला, काजल अग्रवाल, नेहा शर्मा ऐसे बड़े बड़े सेलिब्रिटी इनके ब्रांड एम्बेसडर है।
तो देरी मत कीजिए, जल्द से जल्द जाइए।
और रजिस्टर कीजिए lotus three sixty five dot in पे, लिंक पिन है कमेंट बॉक्स में।
तो सबसे पहले हम तंदूरी सिजलर बना लेंगे। तो यहाँ पे मैंने ली हूँ एक किलो चिकन। चिकन को मैंने अच्छी तरह से साफ़ कर ली थी और अच्छी तरह से धो ली थी। इसके मीडियम साइज़ की बोटी रखनी है, ना ही ज़्यादा बड़ी ना ही ज़्यादा छोटी। तो चलिए कुछ मसाले डाल लेंगे। तो एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा चम्मच हम नमक डालेंगे। नमक और मिर्च जो है ना आप अपने टेस्ट के हिसाब से डाल सकते हैं। बर्तन को अच्छी तरह से साफ़ करेंगे, वेस्ट कुछ भी नहीं करेंगे। इसी के साथ में मैं इसमें ऐड कर दूँगी तंदूरी मसाला दो चम्मच। तंदूरी मसाला का आप कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। तंदूरी मसाला तो नॉर्मल कोई भी शॉप पे आपको आसानी से मिल जाएगा। उसी के साथ में मैं डालूंगी दो चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। होममेड अदरक अदरक लहसुन का पेस्ट है, इसकी रेसिपी देखनी है तो मेरे चैनल पे मौजूद है, आप लोग देख सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ में मैं इसमें ऐड करूँगी फूड कलर। तो ये टाइम पे मैं रेड कलर का फूड कलर ऐड कर रही हूँ। अगर आपको पसंद है तो डालिए, नहीं तो फूड कलर को आप स्किप भी कर सकते हैं। इसी के साथ में मैं इसमें ऐड करूँगी आधे नींबू का रस। हाथों की मदद से रस को निचोड़ देंगे और उसके अंदर की जो बी है उसे हम फेंक देंगे, वो मत डाल देना। मुझे पता है आप लोग नहीं डालेंगे, मगर फिर भी मैं बोल देती हूँ। चलिए अभी क्या करूँगी, मैं इसमें डाल दूँगी कम से कम तीन चम्मच दही। मेरे पास में आधा दही बचा हुआ था तो मैंने वो डाल दी, जैसे कि तीन चम्मच दही आप इसमें ऐड कर देना। अभी हम इसमें क्या डालते हैं? कुछ भी नहीं डालते। अब हम इसमें डालेंगे अपने हाथे, हाथ। अभी इसे खूब अच्छी तरह से हम मिक्स करेंगे, एकदम अच्छी तरह से, यानी मसाला और चिकन एकदम एक हो जाना चाहिए। यहाँ पर देखिए माशाल्लाह बहुत बेहतरीन कलर आया है। इसे रख देंगे हम आधे से एक घंटे के लिए मैरिनेट होने के लिए। अगर आपके पास में ज़्यादा टाइम है तो ज़्यादा रखिए, अगर कम है तो आधे घंटे में भी चल जाएगा। अभी क्या करेंगे हम, एक घंटे बाद मैंने क्या की हूँ, यहाँ पे एक पैन में तीन चम्मच ऑयल गर्म होने रखी, उसी के साथ में मैं इसमें बटर डाल लूँगी। तो अमूल बटर का इस्तेमाल करूँगी मैं, माशाल्लाह। चलिए अभी अमूल बटर डालने के बाद में थोड़ा सा अमूल बटर जैसे ही मेल्ट हो जाएगा ना तो इसमें हम एक एक करके चिकन के पीस रख देंगे। यहाँ पे देखिए चिकन मेरा रेडी हो चुका है। यहाँ पे एक बार मैं फिर थोड़ा इसे एक बार मिक्स कर लूँगी और एक एक करके पीस उठा के आराम आराम से मैं डालूँगी। गैस को आपको मीडियम पे रखना है, ना ही ज़्यादा फास्ट पे ना ही ज़्यादा स्लो पे। अलट पलट करते हुए आपको 10 मिनट तक का सारे चिकन को पका लेना है। 10 मिनट में हमारा चिकन जो है ना गल जाएगा और जो थोड़ी बहुत कसर रहेगी वो बाद में हम मसाले में इसे गलाकर पूरी कर लेंगे। बराबर बोली ना आसिफ मैंने?
अच्छा हाँ बराबर।
अभी मैं आज कहीं पर अटक रही नहीं हूँ, आज थोड़ा मूड थोड़ा फ्रेश है, इसीलिए यहाँ पे देखिए मैंने इसे अलट पलट करते हुए चिकन को खूब अच्छी तरह से पका ली और थोड़ा सा इस इसको जैसे कि तंदूरी के जैसा कर ली। आपको इस गैस के ऊपर भूनने की ज़रूरत नहीं है, है ना आसिफ?
बराबर हाँ।
और खाने में कितना टेस्टी बना था, ज़बरदस्त लग रहा था, मिर्च नमक एकदम सही था ना, माशाल्लाह।
मस्त बना था फुल यम्मी फुल यम्मी एकदम सही था।
चलिए अभी एक एक करके हम ये निकाल लेंगे और बाकी के जो पीस हमारे बचे हुए उसे भी हम फ्राई कर लेंगे। देखिए कितने खूबसूरत से लगे कलर,
रोज़े में रह के भी अम्मी एकदम नमक मिर्ची एकदम बराबर डालते।
बराबर डालती ना। कभी अभी तक ऐसा हुआ कभी ज़्यादा हो गया या कम हो गया?
नहीं नहीं।
नहीं।
नहीं नहीं।
चलिए अभी सारे चिकन जिसमें मैंने फ्राई करके ली थी उसमें थोड़ा सा तेल बचा था तो उसमें और एक चम्मच तेल ऐड की। मैं डाल रही हूँ यहाँ पे दो चम्मच भर के बारीक चॉप की और लहसुन, बारीक चॉप की हुई अदरक और बारीक चॉप की हुई हरी मिर्ची, है ना।
हाँ।
ये तीनों चीज़ मिक्स करके ही मैं दो चम्मच आप लोगों को बता रही हूँ, है ना।
बराबर।
और जो तेल मेरा थोड़ा सा बचा हुआ था उसके अंदर और दो चम्मच तेल मैंने और ऐड कर दी और उसके अंदर ये डाल दी। अभी इसे एक से दो मिनट तक का सिर्फ इन सबको भून लेना, यानी मिर्च, अदरक और लहसुन को, हरी मिर्च को, बराबर ना, बराबर बोली ना मैं, कुछ गड़बड़ तो नहीं हुई।
हरी हाँ। बराबर। एकदम बराबर। नहीं नहीं।
चलिए अभी दो मिनट बाद मैं इसमें डाल दूँगी दो चम्मच भर के रेड चिल्ली सॉस। चलिए इसी के साथ में एक तरफ मैंने कोयला भी रखी हूँ जलने के लिए। फिर दो चम्मच मैं इसमें ऐड कर दूँगी ग्रीन चिल्ली सॉस। मुझे बोलने आ गया।
हाँ सीख गए तुम।
हाँ, अभी इसमें डालूँगी एक चम्मच डार्क सोया सॉस।
बराबर।
उसी के बाद में मैं इसमें डालूँगी एक चम्मच विनेगर, है ना।
हाँ।
ये देखिए ये वाला विनेगर मैं डाल रही हूँ माशाअल्लाह। ये मैंने क्राफिक मार्केट से ली थी ना, क्राफिक मार्केट से ली थी, ये शायद इधर नहीं मिलता है।
हाँ।
अभी ये सब डालने के बाद में मैं इसमें डालूँगी टमाटो केचप, कम से कम दो चम्मच भर के। ये टमाटो केचप की ख़त्म हो गया था तो उसके अंदर थोड़ा पानी डाल के मैंने उसको मिक्स करके डाल दी।
मिक्स करके डाल दिए।
अभी ये जो मैंने डाली हूँ ना, ये चिकन का मसाला है जो मैंने लगा के रखी थी चिकन को, वो वाला मसाला भी मैं इसके अंदर ऐड कर दूँगी। थोड़ा सा बच गया था तो वो मैंने डाल दी। उसी के साथ में आधा चम्मच में चिल्ली फ्लेक्स भी इसमें ऐड कर दूँगी। यहाँ पर देखिए मस्त एकदम, अभी इसे हम दो से तीन मिनट तक का अच्छी तरह से भून लेंगे। यहाँ पे ये पूरा भून कर हो चुका है और इसके अंदर तेल भी छूट छूटा हुआ है। अभी इसके अंदर हम डाल देंगे सारा चिकन जो हमने फ्राई करके रखे थे। इसके अब प्लेट के अंदर जो तेल है उसे भी हाथों से निकाल कर हम डाल देंगे अच्छी तरह से और इसे मिक्स कर लेंगे और दो से तीन मिनट तक का हम इसे पका लेंगे, है ना।
हाँ।
दो से तीन मिनट में पहले हमने इसे पकाए दस मिनट और अभी दो से तीन मिनट यानी पंद्रह मिनट हमने चिकन को पका लेना है। चिकन पंद्रह मिनट में अच्छी तरह से माशाल्लाह गल जाएगा, यानी आधे घंटे से।
आधे घंटे से पंद्रह मिनट कम।
हम्म बराबर। यहाँ पे देखिए मस्त एकदम रेडी हो चुका है। एक बाजू में मैंने रखी हूँ तवा गर्म होने के लिए। अभी बहुत लोगों को प्रॉब्लम होती है कि हमारे पास सिजलर नहीं है, तो सिजलर में डालने से कोई अलग टेस्ट आता नहीं है, सिर्फ बनाते हैं और उसे खाली उसका ये देते हैं, कोयले का वाफ देते के वजह से उसको बोलते हैं क्या सिजलर।
हाँ।
कोई उसमें टेस्ट में कोई फ़र्क नहीं होता है। तो अभी मैं आप अपने स्टाइल में बना रही हूँ इसे तवा सिजलर, तवे में बना रही हूँ उसको।
हाँ।
तो यहाँ पे मैंने रख दी हूँ पत्ता गोभी के पत्ते, है ना।
बराबर। हाँ।
तो हमारा तवा जो है गर्म हो चुका है। अभी पत्ता गोभी के पत्ते हम रख देंगे चारों बाजू से फैला के। अब देखना कितना मस्त मैं ये तवे पे भी काम करने वाली हूँ। अभी ये जो चिकन हमारा जो है मसाले में जो कोटिंग किया हुआ है तंदूरी चिकन, ये हम इसके अंदर डाल देंगे मस्त एकदम। इसमें थोड़ी थोड़ी आवाज़ आ रही थी चूर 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 करके, वो लिया क्या नहीं लिया तूने?
नहीं नहीं लिया।
नहीं लिया। अच्छा, आवाज़ मगर आ रही थी, जैसे सिलसिला में कैसी आवाज़ आती है वैसी आवाज़ आ रही थी, मगर आसिफ ने लिया नहीं क्योंकि टाइम हो रहा था ना इफ्तार के लिए, मैं फास्ट फास्ट काम कर रही थी। तो चलिए अभी ये सारा इसके ऊपर डाल देंगे। अभी देखो मैं कैसे कोयले का वाफ से इसके अंदर मैं धुआँ निकालूंगी। ऊपर से मैं डाल दूंगी इसके ऊपर चीज़ घस के, है ना, चीज़ घस के डालूंगी और थोड़ी सी कोतमीर भी इसके अंदर ऐड कर दूंगी।
हाँ।
एक तरफ आप कोयला गर्म होने के लिए रख देना, गैस को मीडियम रखना, ना ही ज़्यादा फास्ट पे ना ही ज़्यादा स्लो पे, नहीं स्लो पे रख देना, ये डाल देंगे ना चिकन तो थोड़ा स्लो कर देना, हाँ थोड़ा सा स्लो कर देना।
हाँ स्लो कर देना।
चलिए अभी ये सारी चीज़ इसके ऊपर घस के डाल रही हूँ। मैंने ये बनाई हूँ ढाबा स्टाइल। ऊपर से मैंने कोतमीर डाल दी। देखिए एक साइड में मैंने कोयला रख दी और कोयले के ऊपर मैं अमूल बटर डाल रही हूँ। देखिए धुआं निकल रहा है ना। अभी फिर ये दूसरे साइड में भी मैंने कोयला रखी हूँ, वो साइड में भी मैं अमूल बटर लगा दूंगी, क्या ये धुआं निकलेगा और मस्त चूर चूर आवाज़ आ रही थी। तो ये हमारा होम मेड तवा सिजलर बनकर रेडी हो चुका है।
बराबर।
कैसा लगा आप लोगों को मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो चलिए अभी बना लेंगे दही पूरी और सेव पूरी, मगर वो बनाने से पहले एक चटनी बनाकर रेडी करेंगे, मगर इसका मज़ा तो ज़रूर लेना आप लोग। तो चलिए चटनी बनाने के लिए यहाँ पे एक मिक्सर का जार ले लेंगे।
मिक्सर के जार में मैं डाल दूँगी मसाला। तो यहाँ पे एक प्लेट में मैंने कुछ मसाले निकाल के रखी हूँ। तो यहाँ पे मैंने ली हूँ चार से पाँच लहसुन की कलियाँ, उसी के साथ में मैंने ली हूँ एक मुट्ठी पुदीना और एक मुट्ठी हरा धनिया। चार से पाँच हरी मिर्ची ले लेंगे। हरी मिर्ची आप अपने टेस्ट के हिसाब से लीजिए, अगर कम तीखा खाते हैं तो कम लेना, ज़्यादा खाते हैं तो ज़्यादा ले लेना। चलिए ये भी हम इसमें ऐड कर देते हैं सारा। हाँ सारी और कोतमीर पुदीना साफ़ करके इसमें कैसे रखते हैं अगर आप लोगों को देखना है तो मेरे आई बटन में आ जाएगा, आप लोग देख सकते हैं, बराबर।
हाँ।
चलिए कितना बहुत ही ज़्यादा स्लो रख दी वीडियो, ऐसा लग रहा है मेरे को, बराबर है ना?
नहीं बराबर है तुम थोड़ा ज़ोर से बोलो।
ठीक है, अच्छा तो ज़ोर से बोलूँ मैं। चलिए अभी इसके अंदर हम डाल देंगे, और ज़ोर से बोलो तो चलिए इसके अंदर हम डाल देंगे सबसे पहले नमक, तो एक चौथाई नमक ऐड कर देंगे।
और ज़ोर से।
इसी के साथ में मैं इसमें ऐड करूँगी काला नमक, है ना, एक चौथाई काला नमक हम इसमें ऐड करेंगे। इसी के साथ में चाट मसाला पाउडर डालूँगी मैं एक चौथाई, बराबर बोली मैंने।
बराबर।
इसी के साथ मैं ज़ीरा पाउडर डालूँगी एक चौथाई, मस्त। आधे नींबू का रस भी इसमें ऐड कर देंगे, हाथ की मदद से निचोड़ देंगे। हाँ इसमें अगर आपके पास में ज़ीरा पाउडर नहीं है तो डायरेक्ट आप एक चौथाई ज़ीरा भी इसमें ऐड कर सकते हैं, जैसे थोड़ा सा ज़ीरा डाल देना।
अच्छा।
और इसके अंदर अभी इसका कलर बरकरार रखने के लिए क्या एकदम ग्रीन ग्रीन दिखना चाहिए और एकदम हरा दिखना चाहिए, इसके लिए हम बर्फ़ डालेंगे। बर्फ़ की जगह पे आप ठंडे पानी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अभी इसे पीस लेंगे, पीस के आपको बताती हूँ मैं। माशाल्लाह हमारी बेहतरीन सी चटनी बनकर रेडी हो चुकी है। ये देखिए अभी चटनी के बाद में अभी बारी आती है हमारी रगड़ा बनाने की। तो रगड़ा बनाना भी बहुत ही आसान है, आपको बाहर जाके ठेले पे या चाट खाने की ज़रूरत नहीं है, आप सेम घर में बना सकते हैं।
रगड़ा बनाने के।
तो ये रगड़ा बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ली हूँ ये सफ़ेद वाले वटाने। वटानों को मैंने कम से कम तीन से चार घंटा भिगो के रखी थी। उसके बाद में मैंने इसे डाल दी कुकर में।
हाँ।
कुकर में डाल दी, ये आधा वाटी ही वटाना है। कुकर में डाल के मैंने इसमें एक गिलास पानी डाली और एक चौथाई नमक डाली और एक चौथाई हल्दी पाउडर डाल के इसका ढक्कन लगा दी मैंने। ढक्कन लगाने के बाद में इसकी ले ली मैंने पाँच सीटी, बरोबर ना आसिफ, है ना।
बराबर।
आज मेरे को ऐसा लग रहा है वीडियो बहुत स्लो है और मैं बहुत फास्ट जा रही हूँ, तो कैसा लग रहा है ना आसिफ?
हाँ हाँ।
तो हाँ बोलना ऐसा। यहाँ पे बोल रही थी तो आसिफ ने बोला मम्मी उस तरफ रख के बोलेंगे। माशाल्लाह दुपट्टा वगैरह बांध के तो पूछो ही मत, एकदम है ना मस्त लग रहा है ना।
हम्म, माशाअल्लाह अच्छे दिख रहे।
चलिए पांच सीटी ले लेंगे। चलिए अभी इसके बाद में ये गलने के बाद में आपको बताती हूँ। यहाँ पे देखिए माशाल्लाह ये अच्छी तरह से गल चुका है, एकदम गल चुका था। इसके अंदर अभी मैं डाल दूँगी बटाटे, मगर मैं आपको इसको एक बार चम्मच मारकर बता देती हूँ क्या इसमें अगर थोड़ा पानी दिख रहा है ना तो आप पानी का टेंशन मत लेना, हम पानी अपने आप एक सूख भी जाता है और आप इसे थोड़ा सुखा भी सकते हैं।
अभी इसमें जो पानी दिख रहा था ना, वो पानी ना थोड़ा सा हम सुखा लेंगे और इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक मीडियम साइज़ का बटाटा बटाटा, उसे मैंने बॉईल कर ली थी और उसका कवर उतार ली और उसे बारीक बारीक कटिंग करके इसके अंदर डाल दी। तो अभी आपको क्या करना है, इसके अंदर आपको थोड़ा सा लग रहा है कि ये थोड़ा पतला सा है तो क्या करेंगे, गैस ऑन कर देंगे और इसे रख देंगे पकने के लिए। इसका थोड़ा सा पानी हमें सुखा लेना है, जैसे ही इसका पानी सूख जाएगा तो इसे एक अलग से बर्तन में मैं निकाल कर रख दूँगी। ये रगड़ा हमारा बनकर रेडी हो गया। उसके बाद में फिर हम सारा प्रोसीजर मेरा हो गया, फिर ज़्यादा टाइम नहीं देखिए मैंने कितना पानी सुखा ली यहाँ पे। हाँ गाइस, अगर आप लोगों को मेरे ब्लॉग वीडियो देखने हैं क्या मैं बॉम्बे गई थी और क्या क्या शॉपिंग करी हूँ ईद के लिए, तो आप लोग मेरे को अफरोज़ रेसिपी ब्लॉग पे फॉलो कर कर देख सकते हैं।
बराबर।
तो चलिए गाइस, अभी हमारा रगड़ा बनकर रेडी हो चुका है। अभी हम बना लेंगे इसका हाँ सेव पूरी का मसाला।
सेव पूरी का मसाला।
तो यहाँ पर मैंने ली हूँ दो मीडियम साइज़ के बटाटे। बटाटों को मैंने बॉईल कर ली और उसका मैंने कवर उतार दी। कवर उतार के हमें इसे हाथों से अच्छी तरह से मैश कर लेना है, यानी एकदम अच्छे से मसल लेना है हाथों से। उसके बाद में मैं इसमें डालूँगी एक मीडियम साइज़ की प्याज बारीक कटिंग की हुई, ये हम इसमें ऐड कर देंगे। चलिए उसी के साथ में मैं इसमें ऐड करूँगी एक काकड़ी बारीक कटिंग की भी, ये भी हम इसमें ऐड कर देंगे। उसी के साथ में बारीक बारीक कटिंग किया हुआ हरा धनिया भी हम इसमें डाल देंगे। जैसे कि ये सारी चीज़ें हम इसमें ऐड कर देते हैं माशाल्लाह। प्लेट को अच्छी तरह से साफ़ करेंगे, वेस्ट हमें कुछ भी नहीं करना है। इसी के साथ में मैं डालूँगी आधा चम्मच नमक। उसी के बाद में मैं इसमें ऐड करूँगी आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर। तो ये रहा, ये रहा ज़ीरा पाउडर। आधा चम्मच ज़ीरा पाउडर भी डाल दिए, वाटी को अच्छी तरह से साफ़ किए। अभी इसमें कुछ नहीं डालना है, अभी इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, एकदम अच्छे से इसे मिक्स करना है। ये देखिए, हाँ, आलू, प्याज, कोतमीर, काकड़ी और ज़ीरा पाउडर ये सब एक हो जाना चाहिए।
ये हमारा आलू और प्याज सब काकड़ी।
तो यहाँ पर हमारा ये बनकर भी रेडी हो चुका है। चलिए अभी हम बना लेंगे सेव पूरी। तो यहाँ पे ये पूरी जो है ये मैंने रेडीमेड लेके आई हूँ मार्केट से। तो एक एक करके सारी पूरी हम एक प्लेट में लगा लेंगे आराम से। यहाँ पे देखिए मस्त एकदम।
हाँ।
और गाइस अगर आप ये तरह मेरे बताए हुए तरीके से सेव पूरी बनाएंगे ना तो आप लोग बाहर की सेव बाहर की सेव पूरी खाना भूल जाएंगे।
हाँ।
और इसके साथ में जो मैं खट्टी मीठी चटनी यूज़ करने वाली हूँ उसकी रेसिपी मेरे चैनल पे मौजूद है, वो आई बटन में आ जाएगी, आप लोग देख सकते हैं। तो अभी ये हमने पूरी रख दी है, इसके ऊपर जो हमने मसाला बनाए थे वो सारे मसाले एक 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 करके सबके ऊपर रख देंगे।
बराबर।
ये देखिए थोड़ा थोड़ा, हाँ थोड़ा थोड़ा सा रखना, एकदम ज़्यादा नहीं।
कितने क्वांटिटी में रखना है सर? थोड़ा थोड़ा।
अगर आपको ज़्यादा भर के पसंद है तो आप भर के रखिए, मगर हम लोग को थोड़ा पसंद है। ऊपर से डाल देंगे हम हल्का सा नमक, उसके बाद में ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर, उसी के साथ में थोड़ा सा डाल देंगे चाट मसाला पाउडर माशाल्लाह। और उसी के साथ में थोड़ी सी लाल मिर्ची डालेंगे हम ऊपर से, माशाल्लाह बहुत ही अच्छी लग रही है। इसके साथ में उसके ऊपर फिर बाद में मैं ऐड करूँगी जो हरी वाली चटनी हमने जो बना के रखे थे ना, तो ये देखिए इसकी ग्रीन ग्रीन कलर कितना अच्छा लग रहा है। ये थोड़ी थोड़ी सी हरी चटनी मैं इसके ऊपर ऐड कर दूँगी। आपको तीखा कम पसंद है तो चटनी को आप थोड़ी थोड़ी सी डालना।
हाँ।
है ना? इसी के साथ मैं यहाँ पे मैं खट्टी मीठी इमली की चटनी डालूँगी। खट्टी मीठी इमली की चटनी कैसे बनाते मैंने पहले भी बहुत बार बना चुकी हूँ और अभी भी मैंने Ramzan में भी आप लोगों को बनाना बताई हूँ।
हाँ।
थोड़ा सा हरा धनिया डाल देंगे ऊपर से और उसी के साथ में फिर हम ऐड करेंगे इसके ऊपर सेव। ये बारीक सेव मैंने रेडीमेड मार्केट से लाई हूँ।
बराबर।
आप लोगों को ये सब चीज़ें घर में बनाने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि Ramzan में हमारे पास इतना टाइम नहीं रहता है। इसके ऊपर से फिर थोड़ा हरा धनिया, थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर, थोड़ी सी चाट मसाला और थोड़ा ज़ीरा पाउडर और नमक मार के इसे सर्व करेंगे। माशाल्लाह यहाँ पर हमारी सेव पूरी बनकर रेडी हो चुकी है। अभी हम बना लेंगे दही पूरी। तो दही पूरी बनाने के लिए ये मैंने रेडीमेड ही पूरी लेके आई हूँ। इसमें मैंने बीच में से खड्डा करके ली हूँ। इसके अंदर हम सारे रगड़े भर देंगे, है ना?
हाँ।
रगड़ा कर, रगड़ा खा के झगड़ा करेंगे। अब्बा ऐसा बोलते थे ना पहले।
हाँ।
हम्म तो चलिए ये देखिए, ये रगड़ा मैंने बनाकर रखी थी, इसका कलर कितना अच्छा आया। तो ये सारा रगड़ा हम इसके अंदर भरेंगे। दही पूरी बनाना भी बहुत ही आसान है,
ये पूरी भी घर में बनती है ना?
बनती है मगर मेरे से नहीं बनती है ये ये सब पूरी वगैरह मैं नहीं बना पाती हूँ।
अच्छा।
एक दो बार ट्राई की थी बनाने के लिए, मगर वो बना रही थी तो चपटी हो जा रही थी।
मतलब उतना मेहनत करने की ज़रूरत नहीं बाहर से रेडीमेड लगे।
ज़रूरत नहीं है कितना, हाँ महंगी थोड़ी है, वो सस्ती तो है, घर में लेके आओ तो बनाओ।
हाँ।
अभी उसके अंदर हमने रगड़ा डाल दी, उसके बाद में हम डाल देंगे ये हरी वाली चटनी जो हमने बनाए हैं। उसी के बाद में हम इसके ऊपर थोड़ा सा नमक डाल देंगे, थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर, थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर और थोड़ी सी लाल मिर्ची पाउडर, ये सब ऊपर से ऐड करेंगे, थोड़ा इसमें टेस्ट आता है। चलिए अभी इसके बाद में हम क्या करेंगे, इसके ऊपर डाल देंगे, ये मैं अभी तक यही डाल रही हूँ, क्या था इसमें कुछ तो गिरा ना, एक में हाँ थोड़ा ज़्यादा हो गया। इसके अंदर फिर मैं डालूंगी दही। माशाअल्लाह दही को मैंने क्या की थी, एकदम फ्रेश मैंने घर में बनाया हुआ दही है, मैं घर में ही दही बनाती हूँ। दही को मैंने खूब अच्छी तरह से फेंक ली थी, एकदम अच्छे से दही को फेंक लेना है और इसके ऊपर पूरा डाल देना। ऊपर से डाल देंगे हम बारीक बारीक हरा धनिया, बरोबर आसिफ, ऊपर से डाल देंगे सेव, फिर उसके बाद में ऊपर से फिर थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर, ज़ीरा पाउडर और नमक और थोड़ी लाल मिर्च डालेंगे।
हाँ।
ऊपर से फिर हम डालेंगे ये खट्टी मीठी इमली की चटनी, है ना।
हम्म,
अगर आपको पसंद है तो ऊपर से और डालिए, नहीं पसंद है तो स्किप कर दीजिए। ये हमारी दही पूरी बनकर भी रेडी हो चुकी है। आप लोग बताना कमेंट में कि आप लोगों को मेरी आज की इफ्तारी कैसी लगी। गाइस इस तरह की अच्छी अच्छी रेसिपी की वीडियो देखने के लिए मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए। फिर मिलती हूँ एक आपको अच्छी सी इफ्तारी के साथ में। और कोई इफ्तारी अगर आप लोगों को देखनी है तो मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। माशाल्लाह हमारा इफ्तार का दस्तरखान आज कितना अच्छा लग रहा है, कितना भरा भरा लग रहा है ना आसिफ।
हाँ।
कुछ चीज़ हम लोगों ने आज बाहर से भी लेके आए थे, साथ में अशरफ ने मंगाया था हम अपने खाने के लिए खीरी, उसको खीरी बहुत पसंद।